मंजिल पे जिन्हें जाना है तूफानों से डरा नहीं करते। मंजिल पे जिन्हें जाना है तूफानों से डरा नहीं करते। तूफानों से जो डरे मंजिल कभी पाया नहीं करते। Hi friends, have a nice day. I am Rakesh Singh and you are watching my study channel Charisma Study Zone. Today in this video part we shall study the English sentences that are used in a conversational English or spoken English. Now let's go and start it. इस वीडियो पार्ट में हम English के कुछ ऐसे वर्ड्स और सेंटेंस को स्टडी करेंगे जिनका डेली रूटीन में यूज होता है। यहाँ वर्ड्स दिया गया है और कुछ सेंटेंस भी दिए गए हैं, इन्हें देखते हैं। जैसे दिया गया है कुछ तो बोलो, कुछ तो बोलो, इसे English में क्या कहेंगे? से समथिंग। कुछ तो बोलो, से समथिंग। किस लिए? फॉर what. किस लिए? फॉर what. सच में, रियली। बिल्कुल नहीं, नॉट एट ऑल। बिल्कुल नहीं, क्या कहेंगे? नॉट एट ऑल। कहाँ पर? वेयर ऑन। कहाँ पर यानी वेयर ऑन। शांत हो जाओ, काम डाउन। शांत हो जाओ, काम डाउन। यहाँ आओ, कम हियर. यहाँ आओ, कम हियर. समझ गए, इसे English में क्या कहेंगे? अंडरस्टैंड या गॉट इट। समझ गए, गॉट इट, या फिर इसे हम अंडरस्टैंड बोल सकते हैं। समझ गए, गॉट इट। जल्दी करो, डू फास्ट। जल्दी करो, डू फास्ट। वहीं रुको, स्टॉप देयर. वहीं रुको, स्टॉप देयर. कोई बात नहीं, कोई बात, एनी प्रॉब्लम। कोई बात, एनी प्रॉब्लम। नेक्स्ट, कोई बात, एनी प्रॉब्लम। किसी तरह से यानी समहाउ। किसी तरह से, समहाउ। मुझे दिखाओ, शो मी। मुझे दिखाओ, क्या कहेंगे? शो मी। रहने दो, लेट इट बी। रहने दो, लेट इट बी। बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट। बहुत बढ़िया, एक्सीलेंट। अंदर ही रहना, स्टे इनसाइड। अंदर ही रहना, स्टे इनसाइड। आखिर क्यों? बट वाई। आखिर क्यों? But why. Now the next, पहले से ही, पहले से ही, जिसे English में कहेंगे ऑलरेडी। पहले से ही, ऑलरेडी।
कुछ खास नहीं, नथिंग स्पेशल। कुछ खास नहीं, नथिंग स्पेशल। बस ऐसे ही, जस्ट लाइक दैट। बस ऐसे ही क्या कहेंगे? जस्ट लाइक दैट। ये सही है, दैट्स राइट। ये सही है, दैट्स राइट। फिर कब, देन व्हेन. फिर कब, देन व्हेन. ठीक है, ऑल राइट। ठीक है, ऑल राइट। और कुछ नहीं, नथिंग मोर। और कुछ नहीं, nothing more. Now the next, बाहर जाओ, गो आउट आउटसाइड। बाहर जाओ, गो आउटसाइड। शांत रहो, कीप साइलेंट या कीप मम। कीप मम बोल सकते हैं या कीप साइलेंट, शांत रहो। अभी नहीं, नॉट नाउ. अभी नहीं, नॉट नाउ. थोड़ी दया करो, थोड़ी दया करो English में क्या कहेंगे? Show some pity. Show some pity, थोड़ी दया करो। कुछ मत कहो, don't say anything. Don't say anything, कुछ मत कहो, या don't say, don't say anything, कुछ मत कहो। नाउ द नेक्स्ट, मैं समझता हूँ, मैं समझता हूँ, आई अंडरस्टैंड। मैं समझता हूँ, आई अंडरस्टैंड। वह घमंडी है, he is a snob. Snob means घमंडी होता है, स्नॉब, स्नॉब का मतलब घमंडी होता है। वह घमंडी है, ही इज ए स्नॉब। बेकार मत बैठो, बेकार मत बैठो क्या कहेंगे? Don't sit idle. Don't sit idle. Next, हिचकिचाओ मत, हिचकिचाओ मत, डोंट हेजिटेट. डोंट हेजिटेट यानी हिचकिचाओ मत। शर्माओ मत, don't feel shy. Don't feel shy. मैं तुमसे सहमत हूँ, मैं तुमसे सहमत हूँ, I agree with you. Now the next, मुझे रोको मत यानी don't stop me. Don't stop me. मुझे याद दिला देना, मुझे याद दिला देना क्या कहेंगे इसे English में? रिमाइंड मी. रिमाइंड मी. क्या सब ठीक है, क्या सब ठीक है? Is everything okay. Is everything okay. क्या सब ठीक है? तो फ्रेंड्स ये रहे इस वीडियो की वर्ड्स और sentence. How feel like this video, please comment and subscribe my channel. That's all. Now we shall meet again in the next video.